Hello student, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे MSc Chemistry स्टूडेंट के लिए एक ऐसे कैरियर ऑप्शन की जहां पर कि अच्छा पे एंड पर्क्स है और साथ में ग्रोथ अपॉर्चुनिटी भी बहुत ही ज़्यादा है। इस वीडियो में आपको प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ जहां पर कि जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो कैसे लिस्टेड है, कैसे आपको अप्लाई करना है, उन सभी के साथ आपको बताऊंगा, जिससे आपको एक आइडिया लग सकेगा। साथ ही साथ जिस अपॉर्चुनिटी के बारे में मैं आपको बता रहा हूं उसके अलावा भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आती है। इस अपॉर्चुनिटी के बारे में जब आप देखेंगे, जब आप समझेंगे इसे, तो आपको ये भी पता चलेगा कि और जो अदर अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनमें मुझे कैसे अप्लाई करना है और क्या क्या स्किल सेट रिक्वायर्ड होता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे फिटजी, जो कि एक बहुत ही वेल नोन कोचिंग इंस्टीट्यूट है, जहां पर कि जो इलेवेंथ ट्वेल्थ के स्टूडेंट जो कि आगे जेई मेंस जेई एडवांस के लिए प्रिपरेशन करते हैं उनकी कोचिंग करवाई जाती है। और वहां पर केमिस्ट्री स्टूडेंट, खासकर जो MSc Chemistry और पीएचडी केमिस्ट्री स्टूडेंट हैं, उनके लिए क्या क्या कैरियर अपॉर्चुनिटी हो सकती है इस वीडियो के थ्रू आपको बताऊंगा। और ये जो सारी इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको शेयर कर रहा हूं, जो इस वीडियो में आपको मैं बता रहा हूं, उससे आप फिटजी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर फिटजी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जब आप जाएंगे तो वहाँ पर कैरियर के सेक्शन पर जाने के बाद वहाँ पर आपको एक एडवर्टाइजमेंट दिखेगा और उस एडवर्टाइजमेंट में आप देखेंगे कि ये teaching career at FIITJEE means respect, status and stability. अब यहाँ पर जो है वो टीचर्स की वैकेंसीज लगातार आती रहती है और इन्होंने तो पूरा जो है वो नेक्स्ट शेड्यूल इन्होंने डिफाइन कर रखा है कि कब कब हम रिक्रूटमेंट करेंगे और कब कब आपकी ज्वाइनिंग होगी। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर बात करें तो जो कैरियर ऑप्शंस हैं वो इन्होंने ए, बी एंड सी तीन कैटेगरी में डिफाइन कर रखे हैं पहले, और उसके बाद जो फिटजी के स्कूल्स हैं उनमें S one, S two, S three, S four और एस फाइव, यानी कि टोटल एट कैटेगरीज में यहाँ पर इन्होंने अलग अलग कैटेगरीज में डिफाइन कर रखा है। तो जो सबसे पहले हम बात करेंगे वो है जेई मेंस और जेई एडवांस वाले सेक्शन में। वहां पर केमिस्ट्री स्टूडेंट की रिक्वायरमेंट यहाँ इस कोचिंग इंस्टीट्यूट में है, एज वेल एज जितनी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट है जो जेई मेंस और नीट की प्रिपरेशन करवाती है, सभी जगह आपकी बहुत अच्छी डिमांड रहती है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साथ ही साथ कि synergistic preparation for JEE mains and JEE advance twelfth board KVPY and international olympiad, यानी कि इस सेक्शन के लिए रिक्रूटमेंट होता है जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स तीनों ही जो सब्जेक्ट है उनके लिए रिक्रूटमेंट होता है। और जो सैलरी की रेंज है वो है ट्वेंटी लाख पर एनम से टू करोड़ पर एनम तक। आप समझ सकते हैं फ्रेंड्स, ट्वेंटी लाख पर एनम से टू करोड़ पर एनम तक आपकी सैलरी जा सकती है। तो ये जो है वो पावर है कोचिंग में। आजकल आप देख रहे होंगे कि जितने भी जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है जहां पर जो टीचर फेमस है, जो अच्छा पढ़ाते हैं, वो सेलिब्रिटी से कम नहीं होते। तो यहाँ पर ये पहला सेक्शन था जिसे ए कहते हैं, और जो बी सेक्शन है उसमें जो टीचर्स चाहिए होते हैं वो R M O, I O Q M, ये जो है वो बेसिकली ओलंपियाड, मैथ्स ओलंपियाड से रिलेटेड है। साथ ही साथ junior science olympiad, N T S E, class ninth and tenth boards के लिए ये वैकेंसी होती है, जिसमें science, maths, social studies and math इसके लिए वैकेंसी रहती है। और यहाँ पर जो सैलरी रेंज है वो एट लैक्स पर एनम से फोर्टी लैक्स पर एनम होती है। मैं यहाँ पर जो बेसिकली फोकस कर रहा हूँ वो सेक्शन ए है, जहाँ पर कि जेई मेंस और जेई एडवांस के लिए केमिस्ट्री टीचर्स की रिक्वायरमेंट होती है। और यहाँ पर MSc Chemistry और पीएचडी केमिस्ट्री स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। सैलरी रेंज मैंने आपको बताई दी। साथ में जो अदर सेक्शंस हैं जिसमें पीजीटी केमिस्ट्री की भी रिक्रूटमेंट होती है, वो आप जब एडवर्टाइजमेंट को पढ़ेंगे तो आप वहाँ से अच्छे से समझ पाएंगे। यहाँ पर अगर एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है passion for teaching with an ability to make the student think differently, having innovative teaching ideas and teaching from fundamentals, ability to teach online with the same effectiveness as the offline classes. तो ये जो है वो सभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो कोचिंग इंस्टीट्यूट में जब भी आप पढ़ाते हैं तो आपके पास जो पढ़ाने का तरीका है वो आपका इनोवेटिव होना चाहिए और ऐसा आपका जो पढ़ाने का तरीका है वो होना चाहिए जिससे कि स्टूडेंट जो हैं वो अच्छे से कंसेप्ट को समझ पाए। क्योंकि एक होता है कि हम इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास के बच्चों को केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं जिन्हें कि थ्योरेटिकल एग्जाम्स देना है, वहाँ पर पढ़ाने का आपका अप्रोच अलग होगा। लेकिन अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बच्चों को पढ़ा रहे हैं केमिस्ट्री, तो वहाँ पर आपको जो है वो कंसेप्चुअली पढ़ाना होगा, वहाँ पर आपकी जो अप्रोच है वो डिफरेंट होनी चाहिए। इसीलिए यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में भी मेंशन है कि हैविंग इनोवेटिव टीचिंग आइडिया, तो ये एक बहुत ही ज़रूरी कंडीशन होती है। आपको यहाँ पर ये देखना होगा कि क्या आप में केमिस्ट्री पढ़ाने के लिए पैशन है, और अगर आप में पैशन है तो कैसे आप एक अलग तरीके से, इनोवेटिव तरीके से केमिस्ट्री पढ़ा सकते हैं। जितना ज़्यादा आप इनोवेशन लेकर आएंगे उतनी ही आपकी जो डिमांड है वो बढ़ेगी। तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो गया। अब अगर हम बात करें तो अदर पर्सनैलिटी ट्रेट्स जो कि रिक्वायर्ड होते हैं वो आप जब एडवर्टाइजमेंट को पढ़ेंगे तो आप समझ जाएंगे। अब अगर हम बात करें सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर की, वो होता है सिलेक्शन प्रोसेस। तो सिलेक्शन प्रोसेस के लिए आप फिटजी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आप यहाँ पर अपना resume with passport size photograph और साथ में साथ आपको ये भी स्पेसिफिकली मेंशन करना है कि किस कैटेगरी के लिए आप पढ़ाना चाहते हैं। ये सारी डिटेल्स आप इनकी जो ईमेल आईडी है, ऑफिशियल ईमेल आईडी, वहाँ पर आप सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपना रिज्यूम कुरियर के थ्रू भी भेज सकते हैं, लेकिन आज के डिजिटल युग में आप अपना सीवी डायरेक्टली इनकी ईमेल आईडी पर शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा, जब आपने अपना सीवी भेज दिया और उसके बाद अगर आपका सीवी शॉर्टलिस्ट हो जाता है तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसमें सबसे पहले आपका होगा एक ऑनलाइन सब्जेक्ट टेस्ट होगा और साथ ही साथ में आपका आईक्यू टेस्ट भी होगा। और ये सब कुछ होने के बाद अगर आप फर्दर शॉर्टलिस्ट हो जाते हैं तो उसके बाद आपको ऑनलाइन ग्रुप डिस्कशन होगा, उसके बाद आपका एक मॉडल लेक्चर होगा और उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। यानी कि आप देख सकते हैं कि जो इनकी सिलेक्शन प्रोसेस है वो काफ़ी स्टेजेस से होकर गुजरती है, क्योंकि इनको यहाँ पर बेस्ट में से बेस्ट टीचर चाहिए होते हैं। इसीलिए आप देख सकते हैं कि जो सैलरी रेंज है वो भी इनकी काफ़ी ज़्यादा हाई है।
तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि जो सिलेक्शन के फेजेज होंगे, ये सिलेक्शन के फेज़ इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है और ऑफिशियल जो एडवर्टाइजमेंट है उसमें इन्होंने phase one, phase two, phase three और फेज़ फोर ये 2022 के लिए हैं और जो 2023 के लिए भी फेज़ वन इन्होंने ऑलरेडी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर बता रखा है। तो इससे आप देख सकते हैं कि काफ़ी लॉन्ग टर्म विजन है इनका रिक्रूटमेंट के लिए भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे जो शेड्यूल्स हैं वो इन्होंने मेंशन कर रखे हैं, जहाँ पर आपकी लास्ट डेट कब है अप्लाई करने की, आपका डेट ऑफ रिक्रूटमेंट कब होगा, आपकी ज्वाइनिंग डेट क्या होगी, सारी डिटेल यहाँ पर बहुत ही क्लियरली मेंशन कर रखी है। आप जब इस रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट को पढ़ेंगे तो आप अच्छे से समझ पाएंगे। अब प्लेस ऑफ वर्क यानी कि कहाँ पर आपको काम करना पड़ेगा, तो वो इंडिया और गल्फ दोनों ही जगह है। अब इंडिया में कौन-कौन सी जगह है जहाँ पर कि आपका प्लेस ऑफ वर्क होगा, तो ये बहुत सारी जगह है, जैसे दिल्ली एनसीआर है, दिल्ली एनसीआर में काफ़ी सारी प्लेसेस हैं, नोएडा है, ग्रेटर नोएडा है, और इंडिया के आप देख सकते हैं कि लगभग हर स्टेट में फिटजी की ब्रांचेज हैं। तो, तो जो सारी सिटीज़ हैं वो आप जब इनका एडवर्टाइजमेंट देखेंगे तो आज उसमें आपको दिख जाएगा। गल्फ में भी है, गल्फ का आप देख सकते हैं अबू धाबी है, बहरीन है, दमन है, दोहा है, दुबई है, जदा है, कुवैत है, मस्कट है, रियाद है और शारजा है। ये सारी लोकेशंस हैं। अब, अब बात करते हैं ट्रेनिंग की। तो जब आपका सिलेक्शन हो जाता है तो सिलेक्शन होने के बाद आपको दिल्ली, चेन्नई और हैदराबाद, इन तीनों में से किसी एक लोकेशन पर आपकी ट्रेनिंग होगी। और ये जो ट्रेनिंग की लोकेशंस हैं ये चेंज भी हो सकती है, और अभी जो कंडीशंस हैं पेंडेमिक की वजह से ये जो ट्रेनिंग है वो ऑनलाइन हो रही है। तो जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपको आपकी रेस्पेक्टिव कैटेगरी में ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो ये एक बहुत ही अच्छा कैरियर ऑप्शन है उन स्टूडेंट के लिए जो कि केमिस्ट्री टीचिंग में जाना चाहते हैं और साथ ही साथ बहुत ही अच्छा अर्न भी करना चाहते हैं। क्योंकि हम देखते हैं कि बहुत सारे बच्चों की ये शिकायत होती है कि सर टीचिंग करना चाहते हैं लेकिन पैसा नहीं मिलता। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि इन्होंने खुद अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर मेंशन कर रखा है कि 20 लाख से लेकर 2-2 करोड़ तक के पैकेज पर एनम ऑफर किए जाते हैं केमिस्ट्री टीचर्स को। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ की ज़रूरत है कि आपकी टीचिंग इनोवेटिव होनी चाहिए। अगर आपकी वो टीचिंग में वो बात है, वो क्वालिटी है, वो इनोवेशन है जो कि जेईई मेंस और जेईई एडवांस लेवल पर रिक्वायर्ड होता है, तो डेफिनेटली आप 2 करोड़ पर एनम से भी ज़्यादा अर्न कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट हैं, तो जब आपकी एक इमेज बन जाएगी, जब आपका एक लेवल हो जाएगा टीचिंग का, तो आपको और भी जो दूसरे कोचिंग इंस्टीट्यूट है वहाँ से अच्छा अच्छा ऑफर आ सकता है। आई थिंक ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए एक मोटिवेशन की तरह भी काम करेगा जो कि MSc Chemistry करने के बाद टीचिंग में आना चाहते हैं, और ऐसे सभी स्टूडेंट जो अभी अपनी MSc Chemistry की पढ़ाई कर रहे हैं उन्हें ये पता चल सकेगा कि आगे जब MSc Chemistry कंप्लीट करने के बाद अगर मुझे इस लाइन में आना है, कोचिंग इंडस्ट्री में अगर मुझे पढ़ाना है, तो मुझे कौन-कौन से पैरामीटर्स पर ध्यान देना होगा जिससे कि अभी से वो अपना इंप्रूवमेंट शुरू कर सकता है। और ऐसे सभी स्टूडेंट जो कि एलिजिबल हैं अभी अप्लाई कर सकते हैं। आप इनकी वेबसाइट पर जाएंगे, इस ऐड को पढ़ेंगे तो आपको सारी डिटेल्स समझ में आ जाएगी। इस वीडियो में मैंने जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो पॉइंट थे उनको आपके सामने मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, और पूरा रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट आप पढ़ने के बाद अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप भी अप्लाई कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहेगा, इंफॉर्मेटिव रहेगा। Thank you for watching this video.